Hello friends, welcome to gharelu aushdhi. Gharelu aushdhi में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। आपके सामने मैं स्क्रीन पे लेके आया हूँ एक नई बीमारी का इलाज। जी हाँ, एक नई बीमारी का इलाज लेके आया हूँ, उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं बता दूँ, अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि मैं जो भी वीडियो आपके पास लेके आता हूँ वो आपको आसानी से मिल सके और आप उसको सबसे पहले देख सकें और जानकारी हासिल कर सकें। Friends, be natural, be healthy. आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं क्या मैं लेके नई चीज़ लेके आया हूँ इस वीडियो में और क्या आपको इस वीडियो में मालूम चलेगा। जी हाँ, आपकी स्क्रीन पे अब दिखेगी कुछ ही मिनट में कि मैं किस चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ, उसकी औषधि वैल्यू क्या है, उसके गुणों को लोग भूल गए हैं। जी हाँ, ashvagandha के बारे में मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। जी हाँ, ashvagandha आमतौर पे वाइडली ऑल ओवर इंडिया में पाया जाता है। यह बहुत ही प्राचीन समय से इसका उपयोग हमारे मेडिसिन में होता है, लेकिन आमतौर पे इसका धीरे-धीरे उपयोग ना के बराबर होने लगा, क्योंकि अब ये दवाएं बन के आने लगी, सबको रेडीमेड चीज़ें मिलने लगी, तो ये इसका उपयोग लोग भूल गए हैं। तो ashvagandha के बारे में आपको इस फ़ायदे के बारे में मैं बताऊंगा कि ashvagandha मानव जीवन में कितना उपयोगी है और उसका क्या फ़ायदा हो सकता है, उसी के बारे में मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। फ्रेंड्स, ashvagandha के बहुत सटीक फ़ायदे होते हैं। जो भी व्यक्ति ashvagandha का इस्तेमाल करता है और उसके गुणों को, धर्म को जानता है, वह इसका उपयोग अवश्य करता है। आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा ashvagandha ke fayde. Ashwagandha के जो फ़ायदे हैं फ्रेंड्स, वह सबसे पहले मैं कह दूं तो ashvagandha आपके शरीर से जो एक्स्ट्रा फैट है, चर्बी है, मोटापे हैं, उसको सबसे ज़्यादा कम करता है। जी हाँ, आपके मोटापे को कम करता है ashvagandha. और जो कमज़ोरी होती है मानव में, मानव पुरुष जिसके भी अंदर, उस कमज़ोरी को ख़त्म करता है ashvagandha। Arthritis, जी हाँ, जो जोड़ों दर्द ये होती है, कमर दर्द, ये घुटने का दर्द, हाथ का दर्द, ये सब दर्दों में काफ़ी काम आता है ashvagandha. स्ट्रेस को भी कम करता है। अगर किसी को स्ट्रेस हो गया हो, तनाव हो गया हो, एंजाइटी, चिंता, इन सब के लिए बहुत अच्छी दवा है ashvagandha. Ashwagandha हमारे प्राचीन समय में भारतवर्ष में इस्तेमाल होता चला आया है और इसका फ़ायदा लगातार रहेगा। दोस्तों, अगर आप मोटापा घटाना भी चाहते हैं तो एक चीज़ और कर सकते हैं, आप अपने भोजन में हरी सब्जियों को बढ़ा सकते हैं। उससे क्या होगा, आपके शरीर को फाइबर मिलना शुरू होगा और ये जो कैलोरीज हो वो घटती चली जाएंगी। कैसे इसको लें उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, ashvagandha कुछ इस तरह से दिख रहा था, ठीक है, स्क्रीन पे आपके दिख रहा है ashvagandha. Ashwagandha ये स्क्रीन पे आपको जो दिख रहा है, इसकी पत्तियाँ, इन पत्तियों को आप कैसे लें? जी हाँ, इन पत्तियों को आप कैसे लें? अश्वगंधा के पत्तियों को आपको कैसे लेना है? पत्तियों को, जो कोमल पत्तियाँ होती हैं उनको तोड़ लेना है। उन पत्तियों को तोड़ के हाथों से रगड़ लेना है। वो हल्के हल्के रसदार पत्तियाँ रस छोड़ने लगती हैं। उन ध्यान रहे पत्तियाँ साफ़ होनी चाहिए, नरम होनी चाहिए, रसदार होनी चाहिए। तीन कंडीशन है, पत्तियाँ साफ़ होनी चाहिए, नरम होनी चाहिए और रसदार होनी चाहिए। यह पत्तियाँ जंगली वाली जो पत्तियाँ होती हैं वो काफ़ी कठोर होती हैं, लेकिन ये पत्तियाँ नरम होनी चाहिए। नरम पत्तियों को लें और एक पत्ती, ध्यान रहे एक पत्ती आपको लेना है, उसका गोला बना लेना है। सैलेड के रूप में आप इस सब चीज़ का प्रयोग करेंगे तो और अधिक तेज़ी से आपका वेट और प्रॉपर बॉडी की जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है वो सही होगी। पत्तियों को धुल लें, सुबह एक पत्तियाँ लें, शाम लें और दोपहर लें। कैसे? जब गोली बना लें तो उसको पानी से निगल लें। सुबह सुबह, शाम और दोपहर एक एक, यानी पूरे दिन में आपको तीन ही पत्तियाँ खानी है, उससे अधिक नहीं। यह आपके शरीर में व्यापक परिवर्तन लाएगा। आपको महसूस होगा मात्र 20 से 25 दिन में कि सचमुच यह एक कारगर औषधि है और इसका इस्तेमाल आप जो किए हैं आपको बहुत संतुष्टि प्राप्त होगी। दोस्त, अगर आप सच में इस चीज़ को चाहते हैं करना तो मेरे बताए हुए चीज़ को आप पालन कर सकते हैं। अपने भोजन में ग्रीन चीज़ें, ग्रीन वेजिटेरियन चीज़ें का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा ये शुगर को भी कम करता है। जी हाँ, जो शुगर का लेवल बढ़ जाता है बॉडी में उसको भी कम करता है। उससे उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें हैं स्पर्म बूस्ट। जिन भी पुरुष व्यक्ति को, महिला को इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, स्पर्म ज़्यादा आते नहीं हैं, तो उनके कारण उनके बच्चे नहीं पैदा होते हैं क्योंकि जाइगोट फॉर्म नहीं होता, एम्ब्रियो में कन्वर्ट नहीं होता, तो ये सब प्रॉब्लम होते हैं। तो ये इनफर्टिलिटी को भी क्यूर करता है, बहुत हद तक इनफर्टिलिटी को ये सही करता है। आप इसको एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका सेवन अगर आप करते हैं तो स्पर्म बूस्ट होगा, जिसके कारण आपको किसी प्रकार की कोई कमजोरी महसूस नहीं होगी। ये बहुत ही प्रयोग किया हुआ औषधि है, इसके बारे में जो मैं बता रहा हूँ, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। ये सूजन में, अगर सूजन हो किसी को तो उसमें भी काम आता है। तो कैसे काम आएगा? अगर इसकी पत्तियों को आप ले सकते हैं, दो चौड़ी पत्तियाँ लें, दो चौड़ी पत्तियों में तेल, जो दर्द के तेल होते हैं उसको लगा लें, गरम करके उस पत्तियों को जहाँ पे सूजन हो पैर पे वहाँ पे बांध लें, पूरा रात भर बांध के सो जाएं। इस प्रक्रिया को तीन चार दिन करेंगे, आपका सूजन गायब हो जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही अचूक औषधि है सूजन के लिए।
और इसका इस्तेमाल जो आपको मैं बताया हूँ वह आप घर बैठे कहीं भी ये पाया जा सकता है तो इसका कर सकते हैं। और दिमाग के फ़ायदे के लिए भी इसका बहुत इस्तेमाल होता है। लास्ट बट not least दोस्तों, आप पानी पी सकते हैं सुबह उठ के तीन से चार गिलास, और तीन से चार गिलास जो भी व्यक्ति पानी पिएगा उसकी पूरी की पूरी इंटेस्टाइन साफ़ रहेगी, उसको बीमारी किसी प्रकार की नहीं लग सकती। यह प्रॉपर चीज़ें जो सुबह मैं बता रहा हूँ, यह अगर कोई करे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे उसको होगा। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching gharelu aushdhi.